नमस्कार दोस्तो यूटूब चैनल पे मैं आपका स्वागत करती हूँ मेरा नाम है इक्ता आज हम बेसन की बर्फी बनाने जा रहे हैं दोस्तो दिवाले की आपको बहुत बहुत शुप काम नाएं ये वाले तीन कप मैंने बेसन लिया है दो कप मैंने शुगर लिया है पिसी हुई शुगर लिया है मैंने एक कप मैंने घी लिया है और एक चोटा कप मैंने सूजी लिया है ये चार चमच के करीब है बदाम लिया है बीस एक और इलाइची पाउडर लिया है गैस पे कड़ाई रखेंगे और घी डाल देंगे और बादान को हम बारिक बारिक काट के रख लेंगे घी को मेल्ट आने देंगे घी हमारा पिगल गया है अब हम इसके अंदर भी इसन डाल देंगे मिक्स कर देंगे अच्छे से देखें कि अच्छे से मिक्स हो चुका है बेसन के अंदर और इस तरह से हम मैश करते हुए इसको हलका भून लेंगे हमें हलका बदामी कलर का करना है और गैस का फ्लेम हमें लो रखना है लो रखके ही हम इसे भूनेंगे देखें यह हलका सा बदामी कलर का हो गया है साधा नहीं हुआ हलका हुआ है अब हम इसके अंदर सूजी डालेंगे मैंने चार चमज सूजी लिए है अब यह चार चमज सूजी हम इसके अंदर डाल देंगे कई लोग पहले बेशन के साथ ही सूजी डाल देते हैं अगर आप उस तरह से डालना है तो आप डाल सकते हैं लेकिन इस तरह से सूजी डालने से बफ़ी काफी टेस्टी बनती है अब हम इसके अंदर मैं 1.5 cup sugar डाल रही हूँ अगर मीठा आप अपने हिसाब से रख सकते हैं कमनिया जादा mix कर देंगे अच्छे से देखें यह अच्छे से mix हो गया है देख सकते हैं अप अच्छे से mix हो गया है अब मैं एक चमच ही और डाल रही हूँ के अंदर जिसे बर्फी हमारी काफी अच्छी और टेस्टी बनेगी देखिए यह बर्फी हमारी त्यार होगी है यह इसको बंद कर देंगे और ट्रेज जिसमें हमें बर्फी जिमानी है उसको ग्रीस कर लेंगे अच्छे से घी से चारों और से अब रफीस के अंदर डाल देंगे अब स्पेचला की हेल्प से अब हम इसे सेट कर लेंगे अब देखे इस तरह से सेट कर लेंगे खाने बहुत टेस्टी बनते हैं वर्फी आप घर में आसानी से बना सकते हैं अब मैंने जो बदाम लिए थे वो इसके उपर गार्निश कर दूगी अब देखे मैंने बदाम सारे डाल दिये हैं अब हम इसे दबा देंगे स्पेचला से हलका हलका जिससे की बदाम बर्फी के अंदर अच्छे से चले जाएं और चिपक जाएं अब हम इसे 4-5 गंटे तक जिमाने के लिए रख देंगे देखे 4-5 गंटे हो चुके हैं अब हम इसकी कटिंग करेंगे आप किसी भी शेप में बर्फी को काट सकते हैं ये काफी सॉफ्ट और अच्छी बर्फी बनी है चोटे बड़े पीस आप अपने हिसाब से काट सकते हैं कि देखे फ्रेंड्स हमारी बर्फी ट्यार है अब हम इसे एक प्लेट में रख देंगे देखे Fren Sophia के लिए कफी स्वादिष्ट अप एक बद घर में जरूद च्राए किजिए देख सकते हैं काफी अच्छी बनी है खाने में भी उतनी हि टेस्टी है आप एक बार घर में जुरूर ट्राइ कीजिए अगर आपको पसंद आए अपने दोस्तों साच नमस्कार दोस्तों यूटूब चैनल पे मैं आपका स्वागत करती हूँ मेरो नाम है इक्ता आज हम डेसन के